हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका Sulekhaki Rasoivlogs में। तो आज हम लेकर आए आपके लिए एक नई रेसिपी। आज हम बनाने वाले हैं गेहूं के आटे की khasta kachori. तो गेहूं के आटे की khasta kachori बनाने के लिए यहाँ पे हमने एक कप गेहूं का आटा ले लिया है। थोड़ा सा हमने यहाँ पे अजवाइन ले लिया जिसे हाथों पे हमने क्रश कर दिया है। यहाँ पे दो टेबल स्पून हम छोटा छोटा डाल देंगे ऑयल। आप यहाँ घी भी डाल सकते हो जो भी आपके पास हो। और स्वाद के अकॉर्डिंग थोड़ा सा नमक डाल देंगे और इसे अच्छे से हम मोइन कर लेंगे। तो हाथों की मदद से इसे अच्छे से हमें मोइन कर लेना है। जो हमने ऑयल डाला है ना, इसे अच्छे से हमें मिक्स करते रहना है। तो बिल्कुल इसी तरह से हमें मोइन करना है, आप देख सकते हो। अब इसे हम मुट्ठी में बांधेंगे तो आपको दिखाएंगे, अगर बंध रहा है तो मोइन हो चुका है। तो यहाँ पे हम मुट्ठी में बांध के दिखाते हैं। हाँ, तो अब हमारा जो आटा है ना, ये अच्छे से मोइन हो चुका है, बहुत अच्छे से बंध रहा है। तो बिल्कुल इसी तरह से हमें मोइन करना है। तो यहाँ पे हम ले लेंगे पानी। हमने यहाँ पे नॉर्मल पानी लिया है, बिल्कुल भी गर्म पानी का इस्तेमाल नहीं किया है। तो इसे थोड़ा थोड़ा पानी डाल के अच्छे से हम गूँथ लेंगे। आटे को हमें ज़्यादा सख्त नहीं लगाना है, बिल्कुल मीडियम लगाना है। ज़्यादा सख्त रहेगा तो हमारी कचौड़ियाँ जो हैं वो फूट जाएंगी। तो आज हमने यहाँ पे किसी मैदे का इस्तेमाल नहीं किया है फ्रेंड्स, बिल्कुल ही साधारण से गेहूं के आटे का बना रही हूँ, जो हेल्दी भी होगा और टेस्टी भी होगा। तो यहाँ पे आटे को हमने गूँथ लिया है अच्छे से। इसे अच्छे से रगड़ रगड़ के हमें लगा लेना है, ज़्यादा मसलना है आटे को। जितना आटे को हम मसलेंगे उतनी अच्छी हमारी कचौड़ियाँ बनेंगी। तो बस थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके यहाँ पे अच्छे से हमें इसका डो लगा लेना है। तो यहाँ पे आटे का डो लग के तैयार है फ्रेंड्स, आप देख सकते हो। फ्रेंड्स मैं याद दिला दूं, अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लग रही है तो नीचे एक लाइक का बटन दिया गया है, उसे ज़रूर दबाएं। यदि आप हमारे चैनल को यूट्यूब पे देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, फेसबुक पे देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करें। तो यहाँ पे आटे का डो हमारा लग के तैयार हो चुका है। तो इसे ढक करके हम छोड़ देंगे कुछ देर के लिए रेस्ट पे। यहाँ आ गए हम गैस की तरफ। गैस पे हमने कढ़ाई रख दिया है। कढ़ाई में डाल देंगे एक चम्मच तेल। यहाँ पे हमने सरसों तेल का इस्तेमाल किया है। तेल को अच्छे से धुएंदार गर्म होने देंगे। तो यहाँ पे डाल देंगे एक चौथाई चम्मच जीरा पाउडर, जीरा साबुत जीरा, एक चौथाई चम्मच राई। इन दोनों को अच्छे से चटकने देंगे। तो जीरा राई हमारा जो था अच्छे से चटक चुका है, आप देख सकते हो। तो यहाँ पे हमने एक मीडियम साइज़ का प्याज चॉप कर रखा था बारीक बारीक, और थोड़ा सा हरी मिर्च, तो उसे भी हमने डाल दिया। और इसे थोड़ा सा हम भूनेंगे, ज़्यादा नहीं भूनेंगे, बस बिल्कुल थोड़ा सा ही भूनना है हमें।
तो आज हम बनाएंगे बहुत ही आसान सी रेसिपी, बिल्कुल भी मेहनत और झंझट करने वाली रेसिपी नहीं है। तो यहाँ पे हमने आलू की कचौड़ियाँ बनाई हैं आज, वो भी गेहूं के आटे से, बहुत ही खस्ता एंड क्रिस्पी बनके तैयार होती है। तो यहाँ पे हमने दो से तीन आलू ले लिया था उबाल करके, उसे हमने अच्छे से मैश कर लिया था। तो इसे अच्छे से हम भून लेंगे ताकि आलू में जितनी भी नमी वगैरह होती है ना वो अच्छे से निकल जाए। आलू में ज़्यादा मॉइस्चराइज़र ना रहे इसलिए इसे हम भूनेंगे। तो इसे हम चलाते हुए अच्छे से पका लेंगे। यहाँ पे डाल देंगे थोड़ा सा हम कुछ मसाले, स्वाद अनुसार नमक, एक चौथाई चम्मच लाल मिर्च पाउडर, यहाँ पे दरदरी कुटी लाल मिर्च पाउडर का इस्तेमाल किया हमने। एक चम्मच भर के यहाँ पे धनिया पाउडर डाल देंगे, जिससे हमारे जो आलू में नमी वगैरह होगी ना अच्छे से ड्राई हो जाएगी। यहाँ पे एक चौथाई चम्मच हमने हल्दी पाउडर डाल दिया, एक चौथाई चम्मच भुने हुए जीरे का पाउडर और एक चौथाई चम्मच यहाँ पे हमने आमचूर पाउडर डाल दिया, जिससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है। तो इन सभी चीज़ों को अच्छे से हम कर देंगे मिक्स। इससे क्या होता है मसालों से फ्रेंड्स, हमारे जो आलू होते हैं जितने भी नमी वगैरह होते हैं ना, मॉइस्चराइज़र होते हैं, वो अच्छे से ड्राई हो जाते हैं, जो बिल्कुल सूखे सूखे से हो जाते हैं। इससे हमारी कचौड़ियाँ फूटती नहीं हैं। तो यहाँ पे हमने गैस को बंद कर दिया है। जो हमारे आलू थे उन्हें हमने ठंडा कर लिया है। तब तक हम अपने आटे को भी देख लेते हैं जो हमने रेस्ट पे रखा था। तो आप देख सकते हो आटे बहुत अच्छे से सेट हो चुका है आटा हमारा। तो इसे अच्छे से हाथों से हम मसल लेंगे थोड़ा सा और। जितना आटे को हम मसल मसल के लगाएंगे फ्रेंड्स, उतनी ही हमारी कचौड़ियाँ सॉफ्ट बनेंगी और अच्छी बनेंगी। तो इसमें हम लोइयाँ काट लेंगे छोटी छोटी। जितनी बड़ी आपको कचौड़ियाँ रखनी है उतनी बड़ी बड़ी आप लोइयाँ कट कर सकते हो। तो बस इसी तरह से हमें लोइयाँ कट कर लेना है, क्योंकि हम छोटी छोटी कचौड़ियाँ बनाएंगे। तो सभी लोइयों को हमने कट कर लिया और इसे हथेली की मदद से अच्छे से रगड़ रगड़ के इसकी लोई बनाएंगे। तो इस तरह से दबा देना हमें और इसे फैलाते रहना। आप चाहे तो सूखे आटे का भी इस्तेमाल कर सकते हैं यहाँ पे। तो इसे फैलाते हुए हमें हाथों से इस तरह से इसमें स्टफिंग रख देंगे, जो हमारी आलू की स्टफिंग है। तो बहुत थोड़ी सी स्टफिंग रखनी है हमें, बिल्कुल ज़रा सी, क्योंकि ये तेल में जाने के बाद अपने आप ही फैल जाएगी पूरी कचौड़ी में। तो इसे बिल्कुल इसी तरह से हमें मोड़ देना है, मोदक का शेप दे देना है। ऊपर से जो जैसे मोदक होता है ना, उसी तरह से हमें उठाते हुए इसको अच्छे से घुमाते रहना है। अब जो ये ऊपर का आटा बचेगा इसे हम तोड़ के निकाल लेंगे। इसे बिल्कुल भी हम उसमें नहीं छोड़ेंगे, इससे हमारी कचौड़ियाँ फूट जाती हैं। तो बस इस तरह से हमें रोल रोल करके इस तरह से कर देना है और हथेली की मदद से इसे दबा देना है।
तो आप चाहें फ्रेंड्स तो इसमें सूखा आटा लगा करके बेलन से बेल भी सकते हैं थोड़ा सा, वरना आप हाथों से ही दबा दें, इसे ज़्यादा बड़ा बनाने की ज़रूरत नहीं है, कचौड़ियाँ छोटी छोटी ही होती हैं। तो इस तरह से दबा के बना लें बिल्कुल ही। और अगर आपको थोड़ा बड़ा करना है तो आप बेलन से बेल भी सकते हो, बिल्कुल भी फूटेगा नहीं। तो बस यहाँ पे हमारी कचौड़ी बन के जो है वो तैयार हो चुकी है, आप देख सकते हो। तो इसी तरह से हमने अपनी सारी कचौड़ियाँ बना करके तैयार कर ली है। यहाँ पे हमने सभी कचौड़ियों को भर लिया है, आप देख सकते हो बिल्कुल इसी तरह से छोटे छोटे शेप में। तो एक भी कचौड़ी टूटी फूटी नहीं होनी चाहिए फ्रेंड्स, वरना कढ़ाई में जाने के बाद इसमें तेल चला जाएगा, जो ऑयली हो जाएगा, बिल्कुल भी अच्छा नहीं बनेगा। तो आ गए हम गैस की तरफ। गैस पे हमने कढ़ाई रख दिया था, कढ़ाई में हमारा ऑयल गर्म हो चुका है, आप देख सकते हो। तो तेल यहाँ पे ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए फ्रेंड्स, मीडियम गर्म होना चाहिए, बिल्कुल धुएंदार गर्म तेल को ना करें, वरना कचौड़ी हमारी तुरंत ही लाल पड़ जाएगी, अंदर तक सिकेगी नहीं। तो यहाँ पे तेल हमारा जो है अच्छे से गर्म हो चुका था, तो कचौड़ियों को हमने डाल दिया। अब इसे हम पलट देंगे। तो आप देख सकते हो ऑयल हमारा जो है थोड़ा कम ही गर्म है, धुएंदार गर्म नहीं था, इसलिए कचौड़ियाँ हमारी अच्छे से सिक रही हैं। तो कचौड़ियों को हमें पलटते रहना है। आप देख सकते हो एक भी कचौड़ी हमारी जो है टूटी फूटी नहीं है, बिल्कुल ही साबुत बनी है बहुत अच्छे से। तो आप अगर आटा सही लगाएंगे, आपका जो फीलिंग्स है आलू का मसाला वो सही है, तो आपकी कचौड़ियाँ बहुत अच्छी बनेंगी फ्रेंड्स। और आप देख सकते हो यहाँ पे हमने बिल्कुल भी मैदे का इस्तेमाल नहीं किया है, बस घर के गेहूं के आटे से बनाया है, जो कि बहुत अच्छी फूली फूली एंड क्रिस्पी कचौड़ियाँ हैं। तो मैदे से हम बार बार बनाते हैं, मैदा हमारे शरीर के लिए अच्छा भी नहीं है, तो आप गेहूं के आटे से ज़रूर ट्राई करें फ्रेंड्स। आप देख सकते हो कचौड़ी हमारी बहुत अच्छी है, फूली फूली सी है। तो इसी तरह से अपने दूसरे भी जो हमारे बचे हैं सभी को हम फ्राई कर लेंगे, अच्छे से तल लेंगे। तो सारी कचौड़ियाँ इसी तरह से हम बना लेंगे फ्रेंड्स। इसे भी अच्छे से हम पलट देंगे, जैसे हमने पहले वाले को बनाया उसी तरह से इसे भी हमें बना लेना है। और गैस को लो टू मीडियम ही रखना है, क्योंकि अगर गैस हमारा हाई रहेगा तो हमारी कचौड़ियाँ अच्छी नहीं बनेंगी, नीचे कच्ची रह जाएंगी, जो क्रिस्पी नहीं होंगी। तो बस इसी तरह से हमें छान लेना है सभी कचौड़ियों को। आप देख सकते हो कचौड़ियाँ हमारी लग ही नहीं रही कि गेहूं के आटे की कचौड़ियाँ हैं, बहुत ही खस्ता एंड क्रिस्पी बन के तैयार हुई हैं। तो आप देख सकते हो फ्रेंड्स, हमने सभी कचौड़ियों को तल लिया है। तो यहाँ पे हमने टिश्यू पेपर रखा है, उस पर रखा है ताकि जितने भी एक्स्ट्रा ऑयल होते हैं ना वो अच्छे से टिश्यू पेपर में आ जाए, बिल्कुल भी ऑयली ना लगे कचौड़ी।
तो चलिए आपको सर्व करके दिखाते हैं। तो यहाँ पे हमने सर्व कर लिया है फ्रेंड्स। हमने आलू और टमाटर की भंडारे वाली सब्ज़ी भी साथ में बनाई है, उसके साथ सर्व किए हैं। क्योंकि हम जब भी होटल वगैरह में खाते हैं तो हमें इस तरह की सब्ज़ी मिलती है जो बहुत ही टेस्टी लगती है kachori के साथ। हमने किसी चटनी के साथ सर्व नहीं किया, आप चाहें तो किसी चटनी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। तो आप देख सकते हो यहाँ पे हमने आलू के साथ हरी मिर्च के साथ सर्व किया। हमारी जो कचौड़ियाँ हैं बहुत अच्छी हैं, फूली फूली सी हैं। आपको लगेगा ही नहीं कि ये गेहूं के आटे की कचौड़ियाँ हैं, कितनी सॉफ्ट हैं, कितनी बढ़िया लग रही हैं। तो आप देख सकते हो। वीडियो पसंद आए फ्रेंड्स तो वीडियो को लाइक शेयर करें और हमें कमेंट करके बताएं कि हमारी रेसिपी कैसी है। तो आप देख सकते हो कितनी सॉफ्ट और कितनी फुली फुली सी हमारी कचौड़ियाँ हैं, बिल्कुल ही खस्ता एंड क्रिस्पी थी फ्रेंड्स। इसकी फीलिंग्स हम आपको दिखा देते हैं, जो इसकी फीलिंग्स है ना अंदर की पूरी kachori.